दोस्तों, बात अपने देश की, पाँच राज्यों में चुनाव हो चुके हैं, उनमें सरकारें भी बन गई हैं, रिजल्ट आपको पता होगा किस तरह से चुनाव हुए, सत्ता का क्या उसमें योग रहा, न्यायालय से लेके चुनाव आयोग तक, प्रशासन से लेके पुलिस तक, ईवीएम से लेके पैसे का, पैसों का महत्व सब आपने देखा। जो भी हो, उत्तर प्रदेश में अभी हाल के जो खबर आ रहे थे, हाल फिलहाल में पिछले दो तीन दिनों में होली के वक्त भी होली के नाम पे इन्होंने काफ़ी गुंडागर्दी की, अपने पड़ोसियों को मारा पीटा, काफ़ी मात्रा में एफआईआर भी लॉन्च किए गए हैं, बदले की राजनीति जारी है। बंगाल में भी हिंसा हुए हैं जिस पे प्रधानमंत्री तक ने वक्तव्य दिया है, लेकिन उत्तर प्रदेश में हो रहा उसके बारे में कोई चर्चा नहीं की गई। होना था, होना ही था, ऐसा नहीं था, लेकिन हुआ। वैसे कल शहादत दिवस था शहीद भगत सिंह का, उनके साथियों का, सुखदेव और राजगुरू का, पाश का। पाश के बारे में बहुत कम लोगों ने चर्चाएँ की हैं। भगत सिंह और उनके साथियों के बारे में हर जगह चर्चा है। पाश एक क्रांतिकारी व्यक्ति थे पंजाब के, क्रांतिकारी कवि भी थे और उनकी हत्या कर दी गई। उनका एक कविता है, पूरा पढ़िएगा, मैं केवल उसके दो तीन पंक्तियां पढ़ देता हूं। मेहनत की लूट सबसे खतरनाक नहीं होती है। पूंजीवाद है तो है, लेकिन मेहनत की लूट सबसे खतरनाक नहीं होती है। पुलिस की मार खतरनाक नहीं होती है। गद्दारी लोभ की मुट्ठी सबसे खतरनाक नहीं होती है। और कई पंक्तियों के बाद अंत में लिखते हैं, खतरनाक है सपनों का मर जाना। क्या उत्तर प्रदेश और अन्य चार राज्यों के चुनाव के बाद पूरे भारत में देख लें तो उनका मत प्रतिशत 20 से 30 प्रतिशत के बीच में है। कुल जनता जो चुनाव में जाती है वो 60 प्रतिशत से अधिक नहीं होता, कुछ खास राज्यों को छोड़ दे, बंगाल, त्रिपुरा या केरल को। यानी पूरे मतदाताओं का यदि प्रतिशत ले तो भाजपा के जिम्मे 20 प्रतिशत से भी कम आता है।
कम से कम साठ प्रतिशत तो विरोधी हैं। क्या उनके सपने मर गए? नहीं यार, कुछ नहीं हो सकता। इस देश में क्रांति क्या बकवास करते हो? यह भारत है। सैकड़ों वर्ष गुलाम रहा है, सैकड़ों वर्ष गुलाम रहेगा। जब सास बहू साथ में नहीं रह पाती हैं तो एकता की क्या बात करते हो? वगैरह वगैरह वह सड़े हुए बातचीत जो आज की परिस्थिति में हम देखते हैं, उसको एक नियम के रूप में हम परिवर्तित करके, एक यूनिवर्सल लॉ के रूप में उसको हम देखने लगते हैं और हर घटना को उसे लागू कर देते हैं। हालाँकि इस बीच में कई आंदोलन हमारे देश में हुए, बहुत ज़बरदस्त आंदोलन हुए। पुराने समय में देखें तो 1942 से ही चले। 1975-77 के आंदोलन, जयप्रकाश नारायण जेपी आंदोलन के नाम से, उन्नीस सौ, सॉरी, दो हज़ार तेरह चौदह के आंदोलन, जन लोकपाल बिल को लेकर। हाल फ़िलहाल में सीए एनआरसी के खिलाफ आंदोलन सफल भले ही ना हुआ हो, लेकिन पूरे देश को इसने हिला दिया था। मजदूरों का आंदोलन, पुराने लेबर लॉ को खत्म करने के विरोध में, बेरोजगारी के खिलाफ में 20 करोड़ से अधिक मजदूर सड़क पे थे। और अभी किसानों का आंदोलन जिसमें वो जीते, जीत हो सकता है, जी हाँ। वन रैंक वन पेंशन के लिए भूतपूर्व सैनिकों का आंदोलन जो अंततः न्यायालयों को गलियों में टकराकर उसके भूल भुलैया में घूमते हुए और पाँच वर्षों के बाद से अभी उच्चतम न्यायालय ने कहा कि नहीं, आपको नहीं मिलेगा, आप इसके हकदार नहीं है, हार गए, कोई बात नहीं। लेकिन आंदोलन होता है, खड़ा होता है, जनता एक एकताबद्ध होकर संघर्ष करती है, जहाँ मौका मिलता है सरकार को भी झुकाती है, यदि उसका नेतृत्व सही दिशा में जाता है। चलिए, मेरी तरफ से हमारे क्रांतिकारियों को क्रांतिकारी सलाम, केवल इसलिए नहीं कि उन्होंने बड़ी बहादुरी से लड़ाइयाँ लड़ी थी, बल्कि इसलिए कि उन्होंने हमें रास्ता दिखाया, यह उम्मीद जताई, एक क्रांतिकारी विचारधारा को पुनर्स्थापित किया जिसकी आज पहले से ज्यादा जरूरत है। हम उस पर आगे बढ़ सकते हैं। भगत सिंह और उनके साथियों का जो पार्टी था, हिन्दूस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, उसके तीन प्रमुख नारे थे: इनकलाब जिंदाबाद, साम्राज्यवाद मुर्दाबाद, दुनिया के मजदूरों एक हो, या मजदूर एकता जिंदाबाद। चलिए, इसी के साथ मैं अपनी बातें खत्म करता हूं। धन्यवाद दोस्तों।